फ्रेंड, मैं Mukesh Mistri और मैं आपको आज का एग्रोनॉमी का जो ट्वेंटी सेशन है उसमें Coriandor और जो फेनल है, मीन्स जिसको आप साधारण भाषा में धनिया या सौंफ बोलते हैं, ठीक है, जो धनिया और जो सौंफ के जो क्रॉप है उसके बारे में आज बताऊंगा। और वीडियो स्टार्ट करने से पहले यदि फ्रेंड आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे मेरे आने वाले हर वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। तो चलिए आज हम सबसे पहले Coriandor का कल्टीवेशन देखेंगे, उसके बाद फेनल का कल्टीवेशन देखेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले हम देखते हैं Coriandor कल्टीवेशन। तो सबसे पहले हम देखेंगे कि जो Coriandor है, ठीक है, Coriandor का जो बॉट, जिसे क्या बोलते हैं साधारण भाषा में धनिया, ठीक है, जिसका बॉटनिकल नेम आपका होता है कोरिएंड्रम सटाइवम। इसका जो फैमिली होता है वो एपिएसिया अम्बेलीफेरी होता है, ठीक है, याद रखेंगे दोनों है तो कंफ्यूज ना होना। देन बात करते हैं mainly cultivated for its fruit as well as green leaf. और इसका जो कल्टीवेशन करते हैं धनिया का, उसको जनरली लीव्स के लिए या तो सीड प्रोडक्शन के लिए हम लोग क्या करते हैं, कल्टीवेशन करते हैं, fruit as well as green leaves के पर्पस के लिए। देन आगे इंडिया हाईएस्ट, हमारे भारत में सबसे ज़्यादा coriander seed production state in Rajasthan follow by MP, Madhya Pradesh के बाद राजस्थान क्या करते हैं, सीड का प्रोडक्शन करते हैं, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखेंगे। देन नेक्स्ट आगे बात करें, द ऑर्डर और test are due to essential आवश्यक है ऑयल में कंटेंट में आपका 0.1 से 1% इन द ड्राई सीड्स में। ऑयल का जो कंटेंट होता है कितना होता है आपका 0.1 से 1% तक इसमें तेल की मात्रा पाया जाते हैं, ठीक है। उसके बाद इसका यदि लीफ पर्पस के लिए यदि आप ग्रो कर रहे हैं तो मार्च मई में सूटेबल होते हैं, ठीक है। तो याद रखेंगे लीफ पर्पस के लिए कौन सा मंथ में इसको कल्टीवेटेड करते हैं, तो मार्च मई में करते हैं, ठीक है। रबी सीजन में हायर ग्रेन यील्ड और ग्रेन पर्पस के लिए यदि आप उसको ग्रो कर रहे हैं तो रबी में करिए, ठीक है। उसका सीड रेट की बात करेंगे तो आपका 10 से 12 केजी पर हेक्टेयर आपका सीड रेट की आवश्यकता होती है, ठीक है। और इसके कुछ वैरायटी है, बहुत इंपॉर्टेंट वैरायटी है, ठीक है, नाम से ही है, जैसे सी ओ मिस Coriandor 1-2 और गुजरात Coriandor 1-2, जो वैरायटी है किसका है, तो आपका Coriandor का है, ठीक है। ये तो हो गया आपका Coriandor नॉर्मली। अब इसके अलावा कुछ इंपॉर्टेंट बातें होते हैं जो बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। हमारे भारत में इंडिया में यदि धनिया का उत्पादन देखें तो राजस्थान में क्या होता है, सबसे ज़्यादा होते हैं, आप मतलब मध्य प्रदेश के बाद, ठीक है। और राजस्थान में आपका 50% का जो धनिया प्रोडक्शन होता है वो राजस्थान से होता है, ठीक है। और राजस्थान के कौन सा ज़िले मीन्स डिस्ट्रिक्ट से होता है, तो झालावाड़ जो ज़िले होते हैं वहाँ से सबसे ज़्यादा प्रोडक्शन होते हैं, ठीक है। और इसका जो पॉलिनेशन होता है ये हनी बी के द्वारा होते हैं। तो बता सकते हैं हनी बी के द्वारा प्रोडक्ट पॉलिनेशन हो रहा है तो ये प्लांट कैसा है, पर परागण है, क्रॉस पॉलिनेटेड प्लांट होते हैं, ठीक है। उसके अलावा इसमें जो सोइल की, जो आप कोरिएंडर की बात करेंगे, इसमें जो सोइल है उसमें ब्लैक सोइल, ब्लैक सोइल या हैवी सोइल की आवश्यकता होती है। इसमें जो लोमी सोइल सूटेबल नहीं माने जाते हैं, ठीक है। तो याद रखेंगे। अब ये जो दो वैरायटी हम लोग पढ़े हैं, जो एक coriander one two, Gujarat coriander one two, ये तो वैरायटी, इसके अलावा और दो वैरायटी है जो वो भी बहुत इंपॉर्टेंट है। एक पूसा सिलेक्शन 360 होता है और एक साधना होता है, ठीक है। तो साधना बहुत इंपॉर्टेंट है, कई बार एग्जाम में पूछा गया था कि साधना किसका वैरायटी है, तो कोरिएंडर का वैरायटी है। अब बात करें इसमें स्पेसिंग कितना रखता है, डिस्टेंस कितना रखता है। सीड रेट तो हमने पढ़ लिया कि 10 से 12 के जी पर हेक्टेयर सीड रेट की आवश्यकता है। तो स्पेसिंग कितना रखते हैं, तो स्पेसिंग हम लोग रखते हैं तीस इंटू दस सेंटीमीटर, और इसका जो डिप्थ, जो गहराई में सोइंग करते हैं वो आपका 3 से 4 सेंटीमीटर हम लोग उसका डिप्थ रखते हैं, ठीक है। अब बात करें कि इसका बुआई का एक्चुअल जो टाइम है कब है, ठीक है। हम लोग तो पढ़े मार्च में इतना है, रस रबी में ग्रेन यील्ड आता है, ठीक है। बट एक जो एग्ज़ाम में पूछा जाता है जो स्पेसिफिक, ठीक है, वो आपका 15 अक्टूबर से 15 नवंबर के बीच क्या करते हैं, ओरिएंडर का ग्रो करते हैं, कल्टीवेशन करते हैं, सोइंग करते हैं। अब एन पी की बात करें, एन पी के नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटेशियम की बात करें तो नाइट्रोजन 40 के जी, आपका फास्फोरस 30 के जी और 10 के जी पोटेशियम की आवश्यकता होती है कि इसमें आपका आ, मतलब जो कोरिएंडर है उसमें आवश्यकता होती है, ठीक है। ये हो गया नॉर्मली आपका कोरिएंडर। अब लास्ट में बात करते हैं इसका यील्ड कितना आता है, ठीक है, प्रोडक्शन कितना हो रहा है। यदि आपके पास सिंचाई का व्यवस्था है और किसी के पास सिंचाई का व्यवस्था नहीं है, तो यदि सिंचाई का कोई व्यवस्था नहीं है, इरिगेशन करने का कोई फैसिलिटी नहीं है, तो उस कंडीशन में 8 क्विंटल पर हेक्टेयर के हिसाब से आपका सीड प्रोडक्शन होता है। और उसका जो यदि किसी के पास फैसिलिटी है इरिगेशन, तो उस कंडीशन में 15 से 20 क्विंटल पर हेक्टेयर आपका प्रोडक्शन होता है, ठीक है। तो ये जो है नॉर्मली आपका कोरिएंडर के बारे में हो गया, ठीक है। अब हम नेक्स्ट जो क्रॉप है वो अपन बात करेंगे तो वो है फेनल, मीन्स जिसको क्या बोलते हैं सौंफ, ठीक है। ये देख रहे हो आपको सौंफ का प्लांट है, ठीक है। तो हम बात करते हैं सौंफ के बारे में।
तो जो सौंफ है उसका जो बॉटनिकल नेम होता है वो फोनिकुलम बल्गेयर होता है और इसका फैमिली एपीएसी या अम्बेलीफेरी को बिलोंग करता है, ठीक है। Highest production of fennel in Rajasthan follow by Gujarat. Gujarat के बाद राजस्थान में प्रोडक्शन होते हैं, ठीक है। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, याद रखेंगे। Then seed rate की बात करें तो डायरेक्ट सोइंग में आपका 9 से बारह के जी पर हेक्टर और ट्रांसप्लांटिंग करेंगे तो आपका 3 से 4 के जी पर हेक्टर। अब ट्रांसप्लांटिंग करेंगे तो उसके लिए पहले नर्सरी की आवश्यकता होता है, तो इसका जो नर्सरी का जो एरिया है वो आपका 100 मीटर स्क्वायर आपका नर्सरी एक हेक्टर के लिए सफिशिएंट होते हैं, ठीक है। तो बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखेंगे, ठीक है। इसके अलावा इसमें जो ऑयल का जो कंटेंट होता है फेनल के सीड में, वो आपका एक परसेंट इसमें क्या होते हैं, ऑयल का कंटेंट होता है, याद रखेंगे। इसमें ऑयल कंटेंट कितना परसेंट होता है, तो एक परसेंट होता है ऑयल का कंटेंट। बट जो यूरोपियन जो, जो किस्म होते हैं, जो वैरायटी होते हैं फनल का, उसमें आपका दो से चार परसेंट तक क्या पाया जाता है, ऑयल का कंटेंट पाया जाता है। तो बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखेंगे। देन नेक्स्ट आगे बात करें कि कुछ वैरायटी होते हैं आपका किसका, फनल का, ठीक है। उसमें सिलेक्शन 16 और लखनऊ वन, एक दो वैरायटी बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखेंगे, ठीक है। उसके बाद बात करते हैं कि इसका सोइंग कब करते हैं, सोइंग का टाइम कब है, तो इसका 15 सितंबर से 15 अक्टूबर के बीच इसका क्या करते हैं, सोइंग करते हैं, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखेंगे। देन नेक्स्ट हम बात करें कि इसमें एन पी के कितने आवश्यकता होते हैं, एन पी के, तो एन पी के जो है आपका 90 के जी नाइट्रोजन, 40 के जी फॉस्फोरस और इसमें पोटेशियम की आवश्यकता नहीं होते हैं, ठीक है। याद रखेंगे जो आपका सौंफ मीन्स फेनल है उसमें उसके फसल के लिए पोटेशियम बिल्कुल भी काम में नहीं लाया जाता है, ठीक है। केवल नाइट्रोजन और फास्फोरस की ही आवश्यकता होती है। तो याद रखेंगे, क्वेश्चन यहाँ से आ सकता है, बहुत इंपॉर्टेंट है। अब बात करेंगे इसका जो स्पेसिंग है, सीड रेट तो हम लोग बात कर लिया, अब प्लांट टू प्लांट जो डिस्टेंस है, रो टू रो उसका कितना है, तो डिस्टेंस आपका साठ इंटू अस्सी सेंटीमीटर रखा जाता है इसका जो स्पेसिंग है, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखेंगे। देन नेक्स्ट बात करें इसमें यील्ड कितना होता है, तो इसका जो यील्ड होता है वो आपका 10 से 15 क्विंटल पर हेक्टर के हिसाब से आपका यील्ड प्राप्त होते हैं, ठीक है। तो आज का जो सेशन था यही तक था, और सेशन कैसा लगा प्लीज़ कमेंट बॉक्स पर बताइए। नेक्स्ट वीडियो के साथ मिलते हैं, थैंक यू.